पार्ट टू में हमने अभी तक देखा टाइमर खत्म होने की वजह से wangnan, baam और उनके साथ टोटली छह प्लेयर पहली टेस्ट में पास होते हैं। सेकंड टेस्ट देने के लिए लोग ऊपर के फ्लोर में जाते हैं जहाँ पे इनके सामने पांच दरवाजे होते हैं और मीसे सभी के साथ अपना खाना शेयर करता है। तभी baam रेचल के बारे में सोचता है कैसे रेचल हमेशा baam के साथ टावर के बारे में बात करती थी। यहाँ पे एक चीज क्लियर कर दूं, सीजन वन और सीजन टू के अंदर हमें पांच साल का टाइम स्किप देखने को मिलता है और baam ने अपना नाम चेंज करके वियोले रखा है। सो मेन स्टोरी में आते हैं। उनके सामने एक दरवाजा ओपन होता है जिसके अंदर से कुछ प्लेयर अंदर घुसते हैं। wangnan अपनी दोस्त को रिकॉग्नाइज करता है और उसके पीछे एक लड़की को देखते ही पहचान जाता है क्योंकि उस लड़की की वजह से वो पहली टेस्ट में फेल हुआ था। wangnan कोसे को बोलता है वो लड़की one of the ten great family से बिलोंग करती है। तभी wangnan देखता है लूकर को जो अपनी बॉस के बेटे के साथ टेस्ट देने के लिए टावर में आया है। लूकर आके wangnan को बोलता है उसके बॉस के पास बहुत ही ज्यादा पैसे हैं, इसीलिए उसके बॉस ने कुछ बॉडीगार्ड्स हायर किए उनके बेटे के लिए ताकि उनका बेटा इजीली टेस्ट दे सके। सेकंड टेस्ट लेने के लिए एक रैंकर आता है जिसका नाम है लव। लव सेकंड टेस्ट के रूल को एक्सप्लेन करता है। एक पंचिंग मशीन के अंदर सभी प्लेयर पंच करेंगे लेकिन टॉप एट प्लेयर ही सेकंड टेस्ट में पास होंगे। ये सुनने के बाद प्रिंस अपनी बॉडीगार्ड को बोलता है जो सबसे ज्यादा स्कोर करेगा उसे बहुत सारे पैसे मिलेंगे। टेडी बेयर प्रिंस की ये सब हरकतें देख के बहुत ही ज्यादा गुस्सा हो जाता है और टेडी बेयर जाके पंचिंग मशीन में पंच करता है। टेडी बेयर को सबसे ज्यादा स्कोर मिलते हैं। इसके बाद प्रिंस अपनी बॉडीगार्ड को पंच करने बोलता है जो अपने हाथ को ट्रांसफॉर्म करके पंच करता है और टेडी बेयर से भी ज्यादा स्कोर करता है। इसके बाद वो लड़की जाके पंच करती है लेकिन वो फिसल जाती है, फिर भी उसे सबसे ज्यादा स्कोर मिलते हैं। उसके बाद प्रिंस अपनी बॉडीगार्ड की मदद लेके पंच करता है और प्रिंस को सबसे ज्यादा स्कोर मिलते हैं। नेक्स्ट प्लेयर होता है बॉम्ब, जो पंचिंग मशीन के सामने अपने हाथ को रखता है और एक शॉक वेव जनरेट करता है। इससे बॉम्ब को सबसे ज्यादा स्कोर मिलते हैं। ये देखने के बाद रैंकर भी शॉक हो जाता है और बॉम्ब का पहना हुआ लोगो देखता है और बोलता है फॉग। रैंकर सेकंड टेस्ट की रिजल्ट देने वाला होता है लेकिन वो सुनने से पहले wangnan और मी से रोना शुरू कर देते हैं क्योंकि वो लोग टॉप एट प्लेयर में से नहीं है। रैंकर baam को सबके सामने बुलाता है और सभी प्लेयर में से उसे सेवन टीममेट को चूज करने बोलता है। ये सुनने के बाद सभी प्लेयर शॉक हो जाते हैं और प्रिंस रैंकर से पूछता है तो ये टेस्ट लेने का फायदा क्या था। रैंकर उसे बताता है मैं देखना चाहता था तुम सबके अंदर सबसे ताकतवर कौन है। ये सुनने के बाद वो wangnan सोचता है मेरे पास अभी भी एक मौका है टावर में चढ़ने का। wangnan बिना कुछ सोचे समझे baam के पास जाता है और अपनी सिर झुका के उसे बोलता है प्लीज मुझे तुम्हारी टीम में ले लो। टकला प्लेयर भी baam के पास आता है और बोलता है मुझे मेरी बेटी के साथ मिलना है, प्लीज मुझे चूज करो। टेडी बेयर के baam को बोलता है मैं किसी को ढूंढने की कोशिश कर रहा हूँ, प्लीज मुझे चूज करो। मी से baam को पकड़ लेता है और रोना शुरू कर देती है। तभी पीछे से योन बोलती है इन सबको चूज करने से अच्छा होगा तुम मुझे चूज करो क्योंकि मैं one of the ten great family से बिलोंग करती हूँ और देखने में बहुत ज्यादा सुंदर भी हूँ। baam बोलता है मैं किसी को भी चूज नहीं करूंगा, मैं एक सेलर कैंडिडेट हूँ फॉग का, मेरा मकसद है जॉर्ड और उसकी फैमिली को मारना, मैं तुम सबकी एनिमी हूँ इसलिए मैं किसी को भी चूज नहीं करूंगा। रैंकर baam को बोलता है नेक्स्ट स्टेज देने के लिए तुम्हें सेवन टीममेट की जरूरत पड़ेगा, अगर तुम अपने टीम में चूज नहीं करोगे तो हम एक काम कर सकते हैं, तुम और मैं एक गेम खेलेंगे, अगर तुम जीते तुम जो कहोगे वो मैं सुनूंगा, अगर मैं जीता तो तुम्हें सेवन टीममेट चूज करने पड़ेंगे। बॉन बोलता है रैंकर सभी को बताता है ये वाला गेम खेलने से पहले तुम सब लोग रेस्ट कर सकते हो।
ओके।
इसके बाद रैंकर अपनी बॉस के पास जाता है और बोलता है इस बार टेस्ट देने के लिए एक फॉग का मेंबर आया है और उसे वो मारना चाहता है, लेकिन उसकी बॉस उसे मना कर देता है और बोलता है हम लोग यहाँ पे सिर्फ ऑब्जर्वर हैं, हम किसी भी प्लेयर को मार नहीं सकते। इसके बाद सभी प्लेयर एक साथ मिलकर नहाते हैं। नहाने के वक्त wangnan अपना रिंग खो देता है और वो रिंग मिलता है baam को। baam उस रिंग को देख के पहचानता है क्योंकि रिंग के ऊपर किंग जोहाट का सिंबल था। baam उस रिंग को wangnan को दे देता है। इसके बाद सभी प्लेयर एक साथ मिलकर गेम खेलते हैं और दिन भर मस्ती करते हैं। दिन खत्म होने के बाद जब सभी प्लेयर बैल्कनी में होते हैं तब मीसे बोलती है काश हर दिन ऐसा ही होता। रात के बारह बजे सभी रूम के अंदर अलार्म बजता है और रैंकर बोलता है गेम शुरू हो चुका है। गेम का नाम है ट्रस्टवर्दी रूम। बेसिकली एक टीम को जीतने के लिए सिक्स रूम और सिक्स टीममेट की जरूरत पड़ेगा। हर एक रूम के अंदर दो प्लेयर है और सभी प्लेयर के पास एक U S B connector. U S B connector को रूम के रिमोट के साथ कनेक्ट करके रेड बटन पे क्लिक करके तुम उसकी रूम को स्टील कर सकते हो और ब्लू बटन पे क्लिक करके उसके साथ फ्रेंड बन सकते हो। लेकिन ध्यान रहे जिस प्लेयर को तुम ट्रस्ट नहीं करते उसे अपना रिमोट मत देना। रैंकर baam को बोलता है let's fight. यहाँ पे baam की जीतने की दो ऑप्शन है। ऑप्शन ए कोई भी टीम सिक्स रूम को कलेक्ट करने से पहले सभी प्लेयर को मार देना। ऑप्शन बी रैंकर को हराना। baam अपने रूम से निकलने वाला होता है तभी यॉन उसे रोकने की कोशिश करता है क्योंकि यॉन को लगता है baam सभी प्लेयर को मारने वाला है। तभी प्रिंस baam को मारने के लिए उनके रूम में आता है, लेकिन रूम का दरवाजा ओपन होने के साथ ही baam रूम से बाहर निकल जाता है। प्रिंस baam के पीछा करने की कोशिश करता है तभी लूकर के प्रिंस को बोलता है उसका एक बॉडीगार्ड मर चुका है। इस तरफ wangnan बाकी सब प्लेयर के साथ रूम कलेक्ट कर रहा होता है तभी वहाँ पे baam आता है। baam को देख के wangnan डर के मीसे को जल्दी से दरवाजा ओपन करने बोलता है। baam फाइनली रैंकर के रूम तक पहुंच जाता है। रैंकर baam को बोलता है अगर तुम तीन ट्राई पे मेरा कनेक्टर लेते हो तो तुम ये गेम जीत जाओगे। रैंकर कनेक्टर को baam की तरफ बहुत ही स्पीड में फेंकता है लेकिन baam उसे हवा में ही रोक देता है। ये देखने के बाद रैंकर बोलता है तुम ये भी कर सकते हो। रैंकर कनेक्टर को दीवार की तरफ किक करता है। इस तरफ हम देखते हैं प्रिंस की बॉडीगार्ड सच में मर चुका है। तभी प्रिंस के सामने दो प्लेयर आते हैं और प्रिंस को बोलते हैं वो दोनों उसकी मदद करेंगे baam को मारने में। लूकर प्रिंस को उनके साथ काम करने मना करता है लेकिन फिर भी प्रिंस उनके साथ काम करने राजी होता है। और हम देखते हैं लूकर एक स्माइल देता है। वो प्लेयर प्रिंस को एक ड्रिंक देता है और बोलता है ये पीने के बाद तुम्हारी ताकत बहुत ही ज्यादा बढ़ जाएंगे। लेकिन प्रिंस को लगता है यहाँ पे कुछ गड़बड़ है, इसीलिए प्रिंस उस ड्रिंक को नहीं पीता है और उसे यान को देने के डिसाइड करता है। प्रिंस यान के रूम में जाने के बाद यान को ड्रिंक ऑफर करता है। यान उसे मना कर देता है लेकिन यान का गला सूख रहा था इसलिए यान उस ड्रिंक को पी जाती है। इसके बाद हम देखते हैं कोई यान को कंट्रोल कर रहा है। प्रिंस वहां से भाग के जल्दी से अपने रूम में जाता है। तभी उसके सामने उसका बॉडीगार्ड खड़ा होता है और बोलता है ये सब कुछ लूकर कर रहा है। इस तरफ baam रैंकर के ऊपर अटैक करता है लेकिन रैंकर उसकी अटैक को डॉज करते हुए उसके ऊपर काउंटर अटैक करता है। तभी baam रैंकर की मूवमेंट को फ्रीज करता है और उसके ऊपर शिंसु रिलीज करता है लेकिन रैंकर उसके अटैक को डॉज करते हुए baam के ऊपर एक जबरदस्त पंच मारता है। इससे baam दीवार में जाके गिरता है। तभी रैंकर baam के ऊपर शिंसु से ब्लास्ट करता है और रैंकर baam को बोलता है तुम्हारे पास सिर्फ एक चांस है, ये baam की आखिरी चांस है, इसीलिए रैंकर baam को अटैक करने की टाइम ही नहीं देता है। तभी baam रैंकर की टेक्निक को कॉपी करता है और रैंकर बोलता है तुम क्या से मेरी टेक्निक को एक बार देख के ही कॉपी कर सकते हो। तभी baam रैंकर के ऊपर पंच मारता है और रैंकर की स्पेशल टेक्निक भी कॉपी करता है। रैंकर बोलता है तुम बहुत ही डेंजरस हो। इस तरफ wangnan बाकी सबके साथ रूम कलेक्ट कर रहा है और ऑलमोस्ट जीतने वाला है। wangnan अपने दोस्त को कॉल करता है लेकिन कॉल को लूकर रिसीव करता है। यहाँ पे निया wangnan को बोलता है उसकी दादी ने बहुत सारे पैसे लिए थे लूकर से और उनको बचाने के लिए निया लूकर के साथ काम कर रहा था। लूकर निया को बोलता है मैं इस कंपनी को छोड़ के टावर में चढ़ने वाला हूँ, इसीलिए तुम्हें मरना पड़ेगा।
wangnan चिल्ला के बोलता है प्लीज रुक जाओ, लेकिन लूकर निया को मार देता है। wangnan अपनी रूम से भाग के जाता है baam की हेल्प लेने के लिए। इस तरह प्रिंस को उसके बॉडीगार्ड मार रहा है। तभी टेडी बेयर बोलता है अगर baam आके प्रिंस को बचाता है तो हम ये गेम जीत जाएंगे। इस तरफ रैंकर baam को देख के सोचता है अगर ये मॉन्स्टर अपनी ताकत अच्छाई के लिए इस्तेमाल करता है तो ये कितना कुछ हासिल कर सकता है। रैंकर baam को एक ऑफर देता है, अगर तुम अपने टीममेट को जाके बचाते हो तो तुम फेल नहीं होगे। तभी wangnan वहाँ पे भागते हुए आता है और रैंकर के ऊपर एक बॉम्ब फेंकता है। wangnan कनेक्टर को अपने हाथ में लेके बोलता है कोई भी अपनी जगह से नहीं हिलेगा। wangnan baam को बोलता है अगर तुम मेरी मदद करोगे लूकर को मारने में तो एक कनेक्टर मैं तुम्हें दूंगा। रैंकर wangnan को किक करता है और उसे कनेक्टर देने बोलता है। तभी wangnan बोलता है मैं जब पहली बार टावर में आया था तो मेरे बहुत सारे दोस्त थे, एक के बाद एक सभी मुझे छोड़ के चले गए, मेरा सिर्फ एक ही दोस्त था निया, अब वो भी मर चुका है। अगर उसकी बदला लेने के लिए मुझे एक डेविल के साथ भी सौदा करना पड़ा तो मैं फिर भी करने राजी हूँ। wangnan baam को कनेक्टर देता है और रैंकर ये गेम हार जाता है। इस तरफ लूकर अपनी बॉस की बेटे को मारने से पहले पेन फील करते हुए देखना चाहता है। तभी यहाँ पे टेडी बेयर आता है और लूकर के साथ जो मॉन्स्टर है उसे पंच मारता है। टेडी बेयर जब लूकर को पंच मारने जाता है तभी यॉन उसे प्रोटेक्ट करता है। तभी baam वहाँ पे आता है और यॉन के मुंह के अंदर अपना हाथ घुसा देता है। यॉन को जो मॉन्स्टर कंट्रोल कर रहा था baam उसे बाहर निकल के मार देता है। ये देखने के बाद लूकर वहाँ से भागने लगता है। तभी टेडी बेयर baam को लूकर के पीछे जाने बोलता है। यहाँ पे टेडी बेयर प्रिंस को बचाता है। लूकर भागते हुए अपने रूम में आता है और baam भी उसके पास पहुंच जाता है। तभी wangnan आगे लूकर को एक पंच मारता है और उसे बोलता है तुमने सब क्यों किया। लूकर बोलता है मैं बिल्कुल तुम्हारी तरह हूँ, मैं जब पहली बार टेस्ट देने के लिए टावर में आया था तो मैं फेल हो गया था, फिर से टेस्ट देने के लिए मैंने बॉस से पैसे लिए थे लेकिन उस पैसे को मैं चुका नहीं पाया, इसलिए मैं आज तक बॉस के लिए काम कर रहा हूँ। ये सुनने के बाद wangnan उसे माफ कर देता है। इसके बाद wangnan जाके baam को thanks बोलता है। तब baam उससे पूछता है तुमने उसे माफ क्यों कर दिया। wangnan बोलता है हम सभी एक जैसे हैं और मैं किसी को मारना नहीं चाहता, मैं एक दिन इस टावर की किंग बनूंगा ताकि सभी लोग एक साथ खुशी खुशी रह सके। इसके बाद रैंकर अपने बॉस के पास जाता है जिसका नाम है गुसगुस। रैंकर अपने बॉस से माफी मांगता है और गुसगुस उसे माफ कर देता है। रैंकर जब वहाँ से चला जाता है तब गुसगुस योहान को कॉल करता है और बोलता है सब कुछ हमारे प्लान के मुताबिक जा रहा है। इसके बाद रैंकर आके सबको बोलता है तुम सब लोग टेस्ट में पास हो चुके हो। सीन शिफ्ट होता है ट्वेंटी फिफ्थ फ्लोर में और हम फाइनली Khun को देखते हैं। Khun यहाँ पे एक रूमर सुनता है एक प्लेयर ने वन वर्सेस वन एक रैंकर को हराया है। तो आज की वीडियो यहीं पे खत्म होता है। अगर वीडियो अच्छा लगे तो वीडियो पे लाइक कर देना और tower of God related video के लिए चैनल को सब्सक्राइब कर लेना।